हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में। काफ़ी दिनों से आपके लिए वीडियो नहीं ला पाया, थोड़ा सा बिजी चल रहा था। अभी दोस्तों ये जो आज का इस वीडियो है ये ओवरऑल कुछ चीज़ों पर है और मेनली ये जो वीडियो है ये आपके मॉनेटरी अनुतोष जो कि वाइफ को मिलते हैं उस पर है। मॉनेटरी अनुतोष में क्या क्या आ जाता है? interim maintenance आ जाता है, मेंटेनेंस आ जाता है, रेसिडेंस राइट के नाम पे कुछ पैसा मिल जाता है वो आ जाता है, या बच्चों के लिए कई बार क्लेम करते हैं तो बच्चों के एजुकेशन का खर्चा आपके ऊपर डाल दिया जाता है, या और मौद्रिक बेनिफिट यानी मॉनेटरी बेनिफिट जो आपकी वाइफ को दिए जाते हैं उस पर आज का ये वीडियो है। देखिए बहुत सारे लोग होते हैं कहते हैं सर मेरे पे मेंटेनेंस का केस डाला है, एंट्री मेंटेनेंस की भी पिटीशन लगाई है, इतना मांगा इतना मांगा है। पहली चीज़ तो आप ये सोच लीजिए कितना मांगा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर वाइफ कहती है कि भाई आपकी सैलरी पाँच लाख रुपए है, मेरे पति की सैलरी पाँच लाख रुपए है, लेकिन आपकी एक्चुअल सैलरी एक ही लाख है, तो उसके कहने से कुछ नहीं होगा। जब आप आएंगे court में अपनी सैलरी स्लिप देंगे तो वो एक लाख के आधार पर ही मेंटेनेंस तय होगा। तो वो जो कह रही है उससे आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। वो कहती है मुझे महीने का एक लाख रुपए चाहिए, आपकी एक लाख रुपए सैलरी है, तो आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है। लगेगा आपकी एक लाख की सैलरी पर ही क्या लगेगा, पंद्रह से बीस हजार रुपये महीना मेंटेनेंस लग सकता है अगर बच्चे नहीं है। यानी बीस परसेंट का क्राइटेरिया मान के चलो वाइफ के लिए, और बच्चा है तो एक बच्चे का दस परसेंट बढ़ जाता है, यानी एक बच्चा और वाइफ थर्टी परसेंट, दो बच्चे और वाइफ फोर्टी परसेंट आपकी सैलरी का। आपकी कौन सी सैलरी, जो आपकी नेट सैलरी होगी। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपकी ग्रॉस सैलरी में से आप चार लोन ले लेंगे और फिर बाद में कहेंगे मुझे तो बीस हजार ही मिल रहे हैं, वो लोन कंसिडर नहीं होंगे। यानी आपकी अगर सैलरी एक लाख बीस हजार है, उसमें से इनकम टैक्स और बाकी डिडक्शंस कटने के बाद आपको one lakh rupees in hand मिलता है, तो वन लाख कंसिडर होगी, भले आपका कितने का ही लोन चल रहा है। तो ये एक सिंपल फॉर्मूला है। अब बात आती है सर हम इससे बचे कैसे, क्योंकि हमारी तो कोई गलती नहीं है, वाइफ अपने आप ही घर छोड़ करके गई है, और कानून में आप पढ़ते हैं वहाँ लिखा होता है अपने आप घर से छोड़ करके गई हुई जो पत्नी होती है उसको मेंटेनेंस नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों court कहता है ये ट्रायल का मैटर है, इंटरिम पे तो हम दिलाएंगे, ठीक। अब इंटरिम पे दिलाएंगे तो इसका सिर्फ एक ही तोड़ हो सकता है। पहला कि जो वाइफ है आप ये साबित कर दो कि वाइफ खुद जो है अर्निंग करती है और काफी अच्छी अर्निंग करती है, उसका कोई कंक्रीट प्रूफ आप court के सामने ले आओ, पहली चीज। दूसरी चीज, आपकी जो इनकम है उसको आप कितना लो कर सकते हैं, कितना कम कर सकते हैं, यानी आपकी सैलरी स्लिप जितनी कम होगी उतना आपके लिए बेनिफिट है, क्योंकि कैलकुलेशन आपकी सैलरी स्लिप पे ही होनी है। तो दो चीजों पे आपको फोकस करना है। पहला, अपनी सैलरी स्लिप को आप कितना कम कर सकते हो लीगली ऑब्वियसली, और दूसरा आपकी वाइफ जो भी अर्निंग करती है उसके मार्फत आप court में क्या लेकर के आ सकते हो। इन दो चीजों के अलावा आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होता। आपकी जो कई बार सोच होती है ऐसी होती है कि साहब ये झूठ बोला है, मैं ये प्रूफ लगाऊंगा वो प्रूफ लगाऊंगा, जो मर्जी प्रूफ लगाते रहिए, मेंटेनेंस बनेगा ही। मेंटेनेंस कम करना चाहते हो, बहुत सिंपल है, जितने एलिगेशन लगाए सबको डिनाई करो, फोकस इस बात पे करो कि ये इतना कमाती है और इसकी अर्निंग का ये प्रूफ है, या फिर मैं इतना कमाता हूं कम से कम जो हो सके, ताकि कम से कम मेंटेनेंस का ऑर्डर हो। इतना सिंपल मेंटेनेंस का केस होता है, लेकिन उसमें लोग उलझे रहते हैं, परेशान रहते हैं, पाँच पाँच सात सात साल पता नहीं क्या सोच के मेंटेनेंस का केस चलाते हैं, जबकि हमारा कोई मेंटेनेंस का केस कभी एक डेढ़ साल से ऊपर नहीं चला।
रीजन बिहाइंड इट उसमें होता क्या है, एक मेंटेनेंस ही तो बंधवाना है और कोशिश करनी है कि वो मेंटेनेंस कम से कम बंधे। तो अगर केस जल्दी खत्म हो जाएगा तो ज़्यादा अच्छा है ना। तो मेंटेनेंस केस में जब तक इंटरिम नहीं बंधा तब तक तो आपको उसको स्ट्रेच करना चाहिए, ड्रैग करना चाहिए, खींचना चाहिए, क्योंकि उससे वाइफ को थोड़ा सा रियलाइज होता है कि court से पैसा लेना इतना आसान नहीं होता है। ठीक, एग्जीक्यूशन जो होता है उसको भी थोड़ा सा स्ट्रेच करना चाहिए। लेकिन जब एक बार इंटरिम का ऑर्डर हो जाता है उसके बाद आपने देखा होगा लड़की अपनी तरफ से देरी करनी शुरू करती है, तो वहां आपको थोड़ा सा अलर्ट रहना है कि इंटरिम का ऑर्डर होने के बाद आपका मामला जितना जल्दी खत्म होगा उतना ज्यादा अच्छा है, क्योंकि बर्डन आपके सर पे से हटेगा। एक तो केस कम हो जाएगा, सेकेंडली इंटरिम ऑर्डर हो रखा है, केस लंबा खींच रहा है, जितनी बार court में जाओगे उतनी बार court प्रेशर करेगा आपके ऊपर, तो इतना एरिया है, दो दो, कभी कुछ कभी कुछ, मतलब आप प्रेशर में ही रहोगे, आपको जाना अच्छा नहीं लगेगा। तो बेहतर है कि अगर इंटरिम हो गया, उसके एक दो डेट पे भी वाइफ ने एविडेंस नहीं दिए तो रिटर्न एप्लीकेशन लगाओ कि जी एविडेंस नहीं दे रही है, इसको एविडेंस के लिए आखिरी अपॉर्चुनिटी दी जाए, अदरवाइज इसकी एविडेंस की जो अपॉर्चुनिटी है वो खत्म कर दी जाए। उसके बाद एविडेंस आएंगे और वाइफ के एविडेंस आ गए उसका अच्छे से क्रॉस करो। उसके बाद जब फाइल आपके एविडेंस पे है, सिंपल से एक एप्लीकेशन दे दो कि I don't want to give any witness from my side, I just want to submit some electronic और documentary evidence if you have. वो आपने लगा दिया वहां पे कि भाई मेरे पास केवल इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस है या डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, वो मैं सबमिट करना चाहता हूं, मेरी तरफ से मुझे कोई विटनेस नहीं देना। अब इससे होगा क्या, अगर आप विटनेस नहीं दोगे तो आपके सालों तो ऐसे ही बच गए, क्योंकि आपने जब विटनेस ही नहीं दिया तो क्रॉस भी किसी का नहीं होगा। तो जैसे ही आपने अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करे, अगली डेट सीधा आर्ग्यूमेंट के लिए लग जाएगी, तो सालों आप सेव कर लेंगे अपने। और अपना क्रॉस करा के कोई बेनिफिट थोड़ी है, नुकसान ही तो है भाई। आपसे पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पचास में से दस तो गलती करोगे ही आप भी, तो नुकसान ही होगा, फायदा कुछ नहीं होता। टाइम बचाओ और केस को जल्दी खत्म करो, यही स्ट्रेटेजी है इंटरिम लगने के बाद सबसे बेस्ट। और जितना जल्दी आपका केस खत्म होगा, आप अगर दूर से आते हैं तो आप सोचिए आपका कितना बेनिफिट है, है ना, एक केस का बर्डन खत्म हो जाता है। तो इसलिए थोड़ा सा सोच विचार के अपने को चलना चाहिए। जल्दबाजी जैसी कोई चीज़ नहीं है। बहुत से लोग हैं देखो जो फंसे हुए हैं, बहुत से लोग हैं जो अभी शुरुआत कर रहे हैं। अब कई सारे लोग होते हैं, हम उन्हें स्टार्टिंग में कुछ चीज़ों के लिए मना करते हैं, भाई आप सेक्शन नाइन मत डालना, आप ऐसा मत करना, आप ऐसा मत करना। वह हाँ हाँ ओके ओके कर भी देते हैं। दो साल बाद कॉल आता है, सर आपने उस समय मना किया था, मेरी मम्मी नहीं मान रही थी, मेरे पापा नहीं मान रहे थे, मेरा फ्रेंड नहीं मान रहा था, सेक्शन नाइन डाल दिया। आज वो वाइफ उसमें सेक्शन चौबीस लगा के बैठी है, सेक्शन नाइन में भी इतना मेंटेनेंस दे रहा हूँ, तीन साल हो गए सर, अब उसने सेक्शन नाइन ट्रांसफर भी करा लिया, अब ये हो गया, अब वो हो गया। मतलब एक सिंपल सी चीज को बहुत कॉम्प्लिकेटेड करके आप लोग बैठ जाते हैं। देखिए इसका तो फिर कोई सॉल्यूशन ही नहीं है ना। सॉल्यूशन कब है आपके पास कि आपने किसी चीज को देखा, किसी चीज को सुना, समझा और फिर उसको माना। आपने किसी चीज को देखा, सुना, समझा और उसको माना ही नहीं, तो रिजल्ट कहां से मिलेगा? और आज के समय तो हमने ये देखा है, यह हालत हो गई है कि क्लाइंट को आप कुछ कहते हैं, बहुत से लोग, सब तो नहीं लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं, आप कुछ कहते हैं वो आपकी मानेंगे नहीं, चलाएंगे वो अपनी, लेकिन रिजल्ट वो वो चाहेंगे जो कि सर मैंने वहां वीडियो में देखे थे। ऐसा थोड़ी होता है। अगर आपको रिजल्ट वो चाहिए तो बात भी तो वो माननी पड़ेगी फिर जो बताई जा रही है। बात तो आप नहीं मान रहे, कर तो आप अपनी नहीं, मैं ऐसे नहीं ऐसे करूंगा, ऐसे नहीं ऐसे करूंगा, और रिजल्ट आपको वो चाहिए जो वीडियो में बताए गए थे। ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है दोस्तों।
हर एक रिजल्ट के लिए हर एक स्टेप आपको उस दिशा में उठना जरूरी है। तो थोड़ा सा समझिए, ये इतनी आसान डगर नहीं है, फंसेंगे आप आगे जा करके। स्पेशली मैं उन लोगों के लिए कह रहा हूं जिन्हें पता नहीं है, जो एक्सपीरियंस नहीं है, जिनका नया नया अभी स्टार्टिंग हुई है, उन बेचारों को कुछ भी नहीं पता होता। जो जिसने कह दिया वो बस उसी को सच मान लेते हैं, लेकिन समय आने पर सब कुछ रियलाइज होता है, पर देरी हो जाती है। जब देरी हो गई तो अब रायता समेटे कैसे, फैल ज़्यादा गया। इसलिए फैलाने से पहले सोच लो फैलाना है कि नहीं फैलाना है, और तब स्टेप लो। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.